जय बजरंगबली। प्रिय मित्रों, आज पुनः आप लोगों का हमारे भाग्य Jyotish chintan में स्वागत है। बहुत से मित्रों का कहना है कि आप वास्तुशास्त्र के हिसाब से हमें किस दिशा में सोना चाहिए। मित्रों, जब इंसान पूरे दिन काम करता है तो वह बहुत ही ज़्यादा थक जाता है और जब थकने के बाद वह उसे नींद आने लग जाती है तो उसके शरीर के लिए, स्वास्थ्य के लिए उसे भरपूर्ण नींद की आवश्यकता होती है और वह भरपूर्ण नींद से सोना चाहता है। इसलिए मित्रों, आप लोगों को वास्तुशास्त्र के हिसाब से मैं बताने का प्रयास करूंगा। आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सके कि हमें किस तरफ अपने सिर को करके सोना चाहिए, हमें किस तरफ अपने पैर को करके सोना चाहिए वास्तुशास्त्र के हिसाब से। क्योंकि यदि हम वास्तुशास्त्र के हिसाब से नहीं सोते हैं, हम किसी साइड तरफ पैर करके सो जाते हैं तो हमें जो नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वह हमें प्रभावित करने लग जाती हैं और उस नकारात्मक ऊर्जाओं के कारण हमें हमारे स्वास्थ्य में, हमारे व्यापार में, हमारे धन संबंधित हमें नुकसान सहना पड़ जाता है और हमें नुकसान होने लग जाता है। इसलिए प्रिय मित्रों, हमारा कहना है कि आप लोग वास्तुशास्त्र के हिसाब से ही शयन करें और शयन का ध्यान रखें कि हमें किस दिशा की ओर शयन करना है। पहला आप लोग देखिए, वास्तुशास्त्र के अनुसार पूर्व दिशा की तरफ सिर करके पश्चिम दिशा की तरफ पैर करके सोना से हमारे हमेशा बचना चाहिए। यदि आप पूर्व दिशा और पश्चिम दिशा की तरफ पैर करके सो रहे हैं तो आप इस दिशा की तरफ बिल्कुल ही पैर करके ना सोएं। अब पूर्व दिशा में सिर करके क्यों सोते हैं? संपूर्ण जीवन पूर्व दिशा से पश्चिम दिशा की ओर बाहर रहता है। सूर्य पूर्व से उदय होकर पश्चिम दिशा में अस्त होता है। ऊर्जा की इस धारा पे विपरीत प्रभाव देती हैं, सोने पे अच्छी नहीं होती, अर्थात पूर्व की ओर पैर करके सोना अच्छा नहीं माना जाता है। दूसरी बात प्रिय मित्रों, ऐसा है कि सूर्य दिशा, पूर्व दिशा की तरफ भगवान सूर्य उदय होते हैं और भगवान सूर्य की तरफ आप पैर करके नहीं सोना चाहिए। अब आगे देखते हैं, वास्तुशास्त्र के अनुसार पश्चिम दिशा की तरफ सिर करके पूर्व दिशा की तरफ मुख करके सोना लाभदायक होता है।
अब आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि हमें किस तरफ पैर करके सोना चाहिए और किस तरफ सिर करके सोना चाहिए। आप यदि पूर्व दिशा की तरफ मुख करके सोते हैं तो आपको लाभ होगा और पश्चिम दिशा की तरफ आप सिर करके सोएंगे, पूर्व दिशा की तरफ आप मुख करके सोते हैं तो आपको लाभ होगा। जैसे आप देख रहे हैं इस नक्शे में यह जो बालक सो रहा है, इस तरह यदि आप सोते तो आपको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। वास्तुशास्त्र के अनुसार उत्तर दिशा की तरफ सिर करके और दक्षिण दिशा की तरफ पैर करके कभी नहीं सोना चाहिए। अब आप वास्तुशास्त्र के हिसाब से देखेंगे तो उत्तर की तरफ आप यदि सिर करके सो रहे हैं और दक्षिण की तरफ पैर करके सो रहे हैं तो कभी नहीं सोना चाहिए, क्योंकि यह दिशा बहुत ही आपको नुकसान दे सकती है। आप इस दिशा की तरफ पैर करके सोएंगे तो आपको काफ़ी नुकसान सहना पड़ सकता है। जब हम उत्तर दिशा की ओर सिर करके सोते हैं तो उत्तर दिशा की धनात्मक तरंगे तथा सिर की धनात्मक धनात्मक तरंगे एक दूसरे से दूर भागती हैं, जिससे हमारे दिमाग में हलचल होती है और बेचैनी बढ़ जाती है, जिससे अच्छी नींद हमें नहीं मिल पाती है और हम अच्छी तरह से सो नहीं पाते हैं, जिस कारण से हमें गंदे स्वप्न आने लग जाते हैं और हमारे नींद में डिस्टर्ब होने लग जाता है। अब मित्रों, और सुबह सोकर उठने के बाद भी शरीर में थकान बनी रहती है, जिससे हमारे शरीर का स्वास्थ्य डिस्टर्ब होने लग जाता है और, और, और हमारा संतुलन खराब होने लग जाता है, जिसके चलते मानसिक बीमारी और हमारे शरीर में चिड़चिड़ापन बन जाता है। और हम शरीर में जब चिड़ा चिड़चिड़ापन बन जाता है तो हम एक दूसरे से कहीं ना कहीं लड़ बैठते हैं और हमारी लड़ाइयाँ होने लग जाती हैं। अब हम देखते हैं दक्षिण की ओर सिर करके सोने से हमें धन तथा आयु की वृद्धि होती है। यदि हम दक्षिण दिशा की तरफ सिर करके सोएंगे तो हमें धन और आयु की वृद्धि होगी। मित्रों, अब आगे आप देखिए वास्तुशास्त्र के अनुसार दक्षिण दिशा की तरफ सिर करके और उत्तर दिशा की तरफ पैर करके सोना उत्तम और लाभदायक माना गया है और बहुत सही दिशा यह मानी जाती है। मित्रों, आप वास्तुशास्त्र के हिसाब से आप इस दिशा की तरफ सिर करके और पैर करके सो सकते हैं। दक्षिण दिशा की तरफ आप सिर करके और उत्तर दिशा की तरफ पैर करके सो सकते हैं, यह लाभदायक है। जैसे आप देख रहे हैं इस नक्शे पर बालक सो रहा है, आप इसी तरह सो सकते हैं और आपको लाभ प्राप्त होगा और आपकी आयु में वृद्धि होगी और आपको हमेशा सुख और शांति का अनुभूति आप करेंगे। लेकिन जब हम दक्षिण दिशा की ओर सिर करके सोते हैं तो दक्षिण दिशा में ऋणात्मक तरंगे तथा सिर की तरफ धनात्मक तरंगे आपस में मिल जाती हैं, जिससे चुंबकीय प्रभाव से आसानी से होती है और वह जो चुंबकीय प्रभाव है वह तरंगे निकलती हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए आप देखते हैं कि जो तरंगे निकलती हैं चुंबकीय ऋणात्मक और धनात्मक तरंगे होती हैं, यह हमारे शरीर के लिए <clears throat> हो बहुत ही लाभदायक है और दिमाग में कोई हलचल नहीं होती है और अच्छी नींद आती है। सुबह उठने पर तरंगों का और आप अपने शरीर को स्वस्थ पाते हैं तथा मानसिक बीमारी, बीमारियों का खतरा आपको नहीं रहता है और आप मानसिक तनाव से दूर रहते हैं और आप स्वस्थ और मस्त रहेंगे। इसलिए मित्रों, आप वास्तुशास्त्र के हिसाब से चुने जगह कि किस दिशा की तरफ हमें शयन करना चाहिए और किस दिशा की तरफ हमें मुख करके सोना चाहिए, किस दिशा की तरफ हमें पैर करके सोना चाहिए। प्रिय मित्रों, आपको जहां कहीं भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैसेज करके आप जान सकते हैं। प्रिय मित्रों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आने वाली अगली वीडियो आपको इसका दूसरा पार्ट आपको प्राप्त हो सके और आपको जानकारी हो सके पूरे तरह से कि हमें किस दिशा में वास्तुशास्त्र के हिसाब से सोने का नियम करना चाहिए। जय श्री राधे प्रिय मित्रों।